तो मतलब इसमें कोई confusion नहीं होगी, आप practice के साथ सीख जाएंगे कि इसमें कौन सी energy किसमें लगेगी ठीक यहां तक, इसके ऊपर एक और problem है, ऐसी problem बहुत आती है जिसमें, let us suppose again ये एक earth, earth का mass है m और radius है capital R हम ऐसा बहुत किया करते थे कि एक rocket को उपर फैंक दिया, ball को उपर फैंक दिया, जैसे जिसमें question है एक हमने object को उपर फैंका with a velocity of 1,000 meter per second अब वो against gravity क्या होगी, उपर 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 जाएगी, वो maximum height कितना attain करेगी ये question है तो अगर ये ही question मैं आपसे कुछ दिरों पहले पूछता या work power energy में पूछता तो आप मुझे answer पता है क्या देते, apply कर लें, v square minus u square is 2 a s तो मैं पूछता V क्या है, आप कहते है topmost point पे velocity is 0 मैं पूछता U क्या है, आप बोलते 1000 given तो है, मैं पूछता A क्या है, आप बोलते minus g अब ग्रेविटेशन में आपको पकड़ लूँगा, मैं कहूंगा कि जब आप height attain करते हो तो g की value क्या हो जाती है, change, तो gravitation के chapter में ये तो लगाना ही मत क्योंकि पता ने कितनी height attain करवा दी आपने, तो उपर जाते-जाते g constant नहीं है जबकि kinematics, work power, laws of motion में, चितने भी question हमने किये, हम ऐसी करते हैं न, हमने ball को फैंका 10 meter, 20 meter, 100 meter, हमने कभी कहा, मैंने एक ball को फैंका 2000 km पे, क्यों कहूंगा, उतने तो g change हो जाएगा, तो वो तो concept ही fail हो जाएगा, फिर वहाँ पर 20 kinematics नहीं लग पाएगा, थोड़ी-बोड़ी height पर लगता है चलता है, जहाँ change नहीं होता clear है यहाँ तक, पर यहाँ तो क्या अब gravitation का chapter है, जी तो change मान की चलेंगे तो आप बिल्कुल kinematics नहीं लगाएं, एक जी जो कभी fail नहीं होती, चाहिए kinematics चाहिए, और वो है energy conservation, वो तो जहाँ मर्जी लगा लो, वो तो fail ही नहीं है, तो जब आपने एक object को फैंका, sum of potential and kinetic और जब वो topmost point पर आ गई, sum of potential and kinetic will remain same तो जब आपने इसको project किया था, तो velocity आपको पता है, तो kinetic energy क्या थी, half mv square और surface of earth पर potential किती है, minus g, earth का mass, object का mass, नहीं किवन तो assume कर लो, divided by capital A, zero मत बोलना, gravitation के अंदर minus g mm by r, और यहाँ पर kinetic क्या हो गई, zero, potential किती है, minus g mm by r plus h, तो energy conservation के accordingly, दोनों का sum equate कर दें, जो आपने assume किया था, small m, तो small m, small m, small m, cancel, minus g m by r plus h, minus g m by r, और v square by 2, तो यह value आगई इसमें, next है, अब क्योंकि जब आप numericals करेंगे, numericals में आपको अर्थ का mass ना given होता है, और ना ही हम उसको याद करते है, होता होगा कुछ भी, हमें अर्थ का radius पता होता है, capital r, 6, 4, 0, 0, kilometer, तो एक काम करेंगे, इन calculations में g भी आ रहे हैं, और अर्थ का mass भी आ रहे हैं, तो मैंने आपको एक formula करवाय था, याद करने को कहा था, small g क्या होता है, g capital m by r square, तो capital gm जहाँ जहाँ दिखे, replace कर दो, small g into r square, यह देखो, capital gm की जगा small g into r square, small g into r square, r से r क्या हो गया, cancel, आपको numerical में v given है, आपको numerical में g तो 9.8 पता ही है, आपको r पता है, 6, 4, 0, 0, kilometer, आपको क्या निकाल नहीं है, height, height can be calculated, इस तरीके से आप height निकाल लेंगे आज के बाद, gravitation chapter में, clear है यहां तक, concept समझ में आ रहा है कि करना क्या इसमें, आज question करेंगे, इसके उपर try, ठीक, तो energy conservation में formulas कैसे apply करने clear है, आपको डाउट है, ठीक है, okay,